तो ये पूरा Excel Seed जो है blank हो जाए यही ना देखिए ये चाहते हैं कि पूरा Excel Seed blank हो जाए अब देखिए यहाँ पर row और column आपको दिख रहा है तो आपको क्या करना है ना Ctrl A प्रेस कर लिजिए पूरे Excel Seed को select करने के लिए आप यहाँ पर भी click कर सकते हैं यह जो दिया हुआ ह Excel Seed select हो जाएगा आप प्रेस कीजिए Alt पहले Alt प्रेस कर दिजिए फिर प्रेस कीजिए W फिर प्रेस कीजिए V फिर प्रेस कीजिए G तो जैसे ही यह प्रेस करेंगे तो अब देखिए यह blank हो गया है देखिए ना यह पूरा blank हो गया यानि कि इस पे से grid line हट चुकी है